नमस्कार दोस्तों, मैं आपको kauaa pakshi se jude कुछ चमत्कारी रहस्यों के बारे में बताऊंगा। तो आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कर लें और घंटी ज़रूर दबा लें ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ kauaa pakshi se jude कुछ रहस्यमयी बातें। मित्रों, कौवा एक तांत्रिक पक्षी है। दोस्तों, इसका प्रयोग तांत्रिक तथा ओझा लोग सदियों से करते आए हैं, चाहे फिर वह सम्मोहन हो या उच्चाटन हो या फिर कई रहस्यमयी शक्तियां हासिल करने की बात हो। इसका कई प्रकार से तांत्रिक ओझा प्रयोग करते आए हैं। लेकिन दोस्तों, मैं जो आपको प्रयोग बताने वाला हूं बहुत ही अद्भुत प्रयोग बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, कौवा एक जादुई चमत्कारी रहस्यमयी लकड़ी के बारे में जानता है, जिसको अगर किसी भी लोहे की वस्तु पे अगर उसे टच कर दिया जाए, छुआ दिया जाए, तो दोस्तों लोहे की वस्तु कट जाती है। अगर दोस्तों अगर आप इसे ताले पर इसको चुभा देंगे तो ताला खुल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यह इतना अद्भुत है कि मैं आपसे क्या बताऊं। मित्रों, यह जो जादुई लकड़ी होती है, अगर इसको पानी में डालोगे तो दोस्तों यह पानी की विपरीत दिशा में सांपों की तरह तैरने लग जाती है। दोस्तों, यह जो कौवा पक्षी है, इस चमत्कारी लकड़ी के बारे में बड़े ही दिव्य तरीके से इसकी जानकारी रखता है। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इस जादुई लकड़ी को कैसे हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको कौवे पक्षी का घोंसला खोजना है बुधवार के दिन, ठीक है। और बुधवार के दिन आप चाहें तो किसी भी दिन जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक समय बता रहा हूँ। बुधवार के दिन जाना है और आपको लोहे के छल्ले लेने हैं जो थोड़ी भारी हों, और जिस घोंसले में कौवे के बच्चे हों उसके बच्चे को लोहे के छल्ले पहना दीजिए। और आपको जो है कुछ दिनों के बाद आपको जा कर के देखना है कि अगर छल्ले कटे हुए मिलें और बच्चे जब उड़ जाएं तब आप उस घोंसले पे जाइए और उस घोंसले को पूरा उठा लीजिए और उसकी लकड़ी एक भी कहीं ना गिरने पाए, और उसके घोंसले को ला करके किसी तालाब नदिया में फेंक दीजिए पास में, और जो लकड़ी सांप बन जाएगी, सांप की तरह हरकत करेगी, वह लकड़ी जादुई लकड़ी होती है। आपको उस लकड़ी को बिना डरे पकड़ लेना है और पकड़ते ही वह लकड़ी अपने वास्तविक रूप में आ जाएगी। दोस्तों, वैसे तो कौवा पक्षी की तरह दूसरे पक्षी भी हैं जो इस जादुई लकड़ी को जानते हैं, जो कि हम आपको अपनी अगली वीडियो में ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों, आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और घंटी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।